Good day to all of you. पिछली क्लास में आपने स्प्रेडशीट के स्टैंडर्ड टूल बार के बारे में सीखा था और उसके साथ कुछ फॉर्मूला का उपयोग भी किया था। क्लास शुरू करने से पहले आइए रिवीजन कर लेते हैं। स्टेटस बार में आप कौन कौन से ऑप्शन को देख सकते हैं? स्टेटस बार में आप सभी सीट्स और जूम बॉक्स के साथ में आप फॉर्मूला को भी देख सकते हैं। क्या आप जानते हैं स्पेलिंग और ऑटो चेक विकल्प से क्या होता है? अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट में कोई वर्ड गलत टाइप किया है, उसे ठीक करने के लिए आप स्पेलिंग विकल्प का उपयोग करेंगे। इसके लिए शॉर्टकट कमांड F7 का भी उपयोग कर सकते हैं। अगर आपको किसी रो अथवा कॉलम में से सबसे बड़ी वैल्यू को देखना है तो आप कौन से फॉर्मूले का उपयोग करेंगे? इसके लिए आप मैक्सिमम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। क्या आप दस स्टूडेंट के रिज़ल्ट का प्रतिशत निकाल सकते हैं? हाँ, हम स्प्रेडशीट के अंदर स्टूडेंट के टोटल मार्क्स के प्रतिशत निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको एवरेज फॉर्मूला का उपयोग करना होगा। क्या आप बता सकते हैं कि आपके डॉक्यूमेंट को कितने तरीके से सेव कर सकते हैं? आप अपने डॉक्यूमेंट को तीन अलग अलग तरीकों से सेव कर सकते हैं। पहले आप मेन्यू बार के द्वारा, दूसरा आप स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा और तीसरा शॉर्टकट कमांड जो कंट्रोल प्लस एस होता है। ओड और इवन से क्या होता है? ओड से आप उन नंबरों को निकाल के देख सकते हैं जो कि दो से डिवाइड ना हो, जैसे कि वन, थ्री, फाइव, सेवन, नाइन इत्यादि। ये सारे ओड नंबर होते हैं। इवन से आप उन नंबरों को निकाल सकते हैं जो दो से डिवाइड हो, वह इवन नंबर होते हैं, जैसे कि दो, चार, छः, आठ इत्यादि। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें, स्प्रेडशीट की फ़ाइल को ओपन करें। आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज आप पिछले क्लास के ऑप्शंस का रिवीजन करेंगे और उसके साथ कुछ विकल्पों का अभ्यास भी करेंगे और नए फॉर्मूले के बारे में भी सीखेंगे। जो आप नए फॉर्मूले सीखेंगे वह कुछ इस प्रकार से होंगे, जैसे कि LCM, GCD, क्वांटिटेंट। अब आप सभी अपने स्प्रेडशीट की फ़ाइल में कुछ डेटा को टाइप करें या फिर सामने दिए गए चित्र की मदद से टेबल को बनाएँ। इसके बाद आप सभी अपने फ़ाइल को डेस्कटॉप पर सेव करें। सेव करने के लिए स्टैंडर्ड टूल बार का उपयोग करें और फिर अपने टीचर को दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो के द्वारा सीखते हैं कि फ़ाइल को सेव कैसे करते हैं। फ़ाइल को आप सेव करने के लिए आप किसी भी विधि के द्वारा फ़ाइल को सेव कर सकते हैं, जैसे आपको बताया गया था पहली क्लास के अंदर। आप चाहें तो स्टैंडर्ड टूल बार की शॉर्टकट आइकन जो बना हुआ है सेव का, वहाँ पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। वहाँ पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स आ जाएगा। आप चाहें तो शॉर्टकट कमांड कंट्रोल एस का भी उपयोग कर सकते हैं, या फ़ाइल में जाके भी फ़ाइल को सेव कर सकते हैं। हमने स्टैंडर्ड टूल बार के शॉर्टकट आइकन पे क्लिक किया तो बॉक्स आ गया इस तरीके का। जिस लोकेशन पे भी फ़ाइल को सेव करनी है, उस लोकेशन को हमने सेलेक्ट किया। फिर फ़ाइल नेम, जो भी फ़ाइल नेम देना चाहते हैं, हमने वो फ़ाइल नेम यहाँ पे दिया। हमने यहाँ पे क्लास टू और फिर सेव पे क्लिक कर दिया। जैसे ही सेव पे क्लिक करेंगे, जो फ़ाइल हमारी वो सेव हो जाएगी। इसे आप टाइटल बार में देख सकते हैं। टाइटल बार के अंदर जो भी नाम दिया है, वो नाम यहाँ पे आ जाएगा। या मिनिमाइज करके आप डेस्कटॉप पर भी चेक कर सकते हैं, या जिस लोकेशन पे भी अपने फ़ाइल को सेव किया है, उस लोकेशन पे आप फ़ाइल को देख सकते हैं। टास्क बार में आए, फिर से अपनी फ़ाइल को, अपनी फ़ाइल को सेलेक्ट करें, अपनी फ़ाइल पे आ जाएँ। तो इस प्रकार से आप सेव कर सकते हैं, अपने फ़ाइल को सेव कर सकते हैं। अब आप सभी अपने स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा एक नए स्प्रेडशीट की फ़ाइल को लेकर अपने टीचर को दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं न्यू फ़ाइल को कैसे लेते हैं। न्यू फ़ाइल को लेने के लिए आप किसी भी तरीके से ले सकते हैं। आप चाहें तो शॉर्टकट कमांड या फ़ाइल मेन्यू में या फिर स्टैंडर्ड टूल बार में से आप न्यू फ़ाइल को ले सकते हैं। यहाँ पे हमने स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर जो न्यू का आइकन बना हुआ हमने वहाँ पे क्लिक किया। वहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे नई फ़ाइल ओपन हो गई, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप न्यू पेज ले सकते हैं। अगर आपको शॉर्टकट कमांड के द्वारा लेना है तो आप शॉर्टकट कमांड का भी उपयोग कर सकते हैं, जो कंट्रोल प्लस एन होती है। अब आप सभी इसी फ़ाइल पर कुछ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे, जैसे कि डेट, टाइम, मंथ, नाउ इत्यादि के फॉर्मूलों का उपयोग करेंगे। अब आप सभी एक एक करके इन फॉर्मूलों का उपयोग करके दिखाएँ। सबसे पहले अपने सीट पर आज का डेट निकाल कर दिखाएँ। उसके बाद आप सभी टाइम निकाल कर दिखाएँ, फिर मंथ निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें कि इन फॉर्मूलों का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से कुछ फॉर्मूलों जैसे कि डेट, टाइम, मंथ, नाउ इन फॉर्मूलों का उपयोग करना सीखते हैं कि इन फॉर्मूलों का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे करंट डेट टाइप किया, क्योंकि हमें अलग अलग फॉर्मूलों का उपयोग करना है। यहाँ पे हमने यहाँ पे करंट डेट, फिर अगले सेल के अंदर हमने यहाँ पे डेट टाइप किया, फिर अगले सेल के अंदर जो अगले कॉलम है हमने वहाँ पे मंथ को टाइप किया। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे मंथ को टाइप किया। जहाँ पे करंट डेट लिखा है तो हमें आज का डेट निकालना है और साथ में टाइम भी देखना है, तो उसके लिए हम नाउ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। इसके लिए हमने equal to N O W now bracket को स्टार्ट और फिर ब्रैकेट को क्लोज किया, फिर एंटर बटन को प्रेस कर देंगे। जैसे ही एंटर बटन को प्रेस करेंगे, जो भी कंप्यूटर की डेट होगा, जिस टाइम भी आप यूज़ कर रहे हैं उस डेट वह डेट आ जाएगी और जिस टाइम जो कंप्यूटर में बाय डिफ़ॉल्ट टाइमिंग आ रहा है वो टाइमिंग यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो डेट है वो डेट यहाँ पे आ गया और टाइमिंग है वो टाइमिंग यहाँ पे आ गया। इसी प्रकार से अगर आपको डेट निकालना है, डेट के लिए आप अलग जिस डेट को भी आप यहाँ पे इंसर्ट करना चाहते हैं उसका उपयोग आप यहाँ से कर सकते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू को टाइप किया, डेट टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट, हमने सबसे पहले यहाँ पे ईयर पूछ रहे हैं तो हमने यहाँ पे ईयर टाइप किया, फिर मंथ को टाइप किया हमने, फिर डे। इन सब के अंदर जो आपको अलग अलग करने के लिए आपको सेमी कॉलन का उपयोग करना है। जैसे कि मंथ टाइप किया, उसके बाद सेमी कॉलन, फिर जाके आपने डेट टाइप किया सेमी कॉलन, ईयर टाइप किया सेमी कॉलन। तो आपको बीच में सेमी कॉलन को टाइप करना है। अगर सेमी कॉलन टाइप नहीं करेंगे तो आपको फॉर्मूला गलत हो जाएगा। फिर उसके बाद मंथ फॉर्मूला निकालना है, उसके लिए आपको equal to M O N T month type करना है, ब्रैकेट को स्टार्ट करना है। जिस डेट के अंदर भी ये डेट के अंदर काम करेगा, डेट को आप सेलेक्ट कर लें तो उस डेट के अंदर जो भी मंथ है वो मंथ को यहाँ पे काउंट करके दिखाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक डेट को सेलेक्ट किया जो हमने डेट निकाला था, ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर बटन प्रेस किया, तो उस डेट के अंदर जो भी मंथ है वो मंथ यहाँ पे काउंट करके दिखा दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। एक एग्जाम्पल के लिए हम फिर से देखते हैं। हमने यहाँ पे डेट फॉर्मूला के अंदर एक अलग दूसरी डेट यहाँ पे हम टाइप करेंगे, इक्वल टू डेट 2017 semi colon, second month हमने सेकंड टू टाइप किया सेमी कोलन, फिर हमने डे यहाँ पे टाइप किया, ब्रैकेट को क्लोज और एंटर बटन। यहाँ पे हमने एक अलग डेट को इंसर्ट किया। अब इसके अंदर से हमें मंथ को निकालना है। मंथ को निकालने के लिए हमने equal to M O N T month type किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, जो यहाँ पे डेट है उस डेट को हमने सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को प्रेस किया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टू लिखा हुआ आ गया। फिर अगले अगले सेल के अंदर हमें टाइम टाइम फॉर्मूला का यूज़ करना है तो हमने टाइम टाइप किया इक्वल टू टाइम ब्रैकेट को स्टार्ट किया। अब भी यहाँ पे आर पूछ रहा है तो जितना भी आपको घंटे यहाँ पे देना है, वो हमने यहाँ पे टाइप किया टेन टाइप किया। सेमी कॉलम फिर मिनट जितने भी मिनट आपको देना है, वो मिनट हमने यहाँ पे टाइप किया। फिर सेकंड जितने भी सेकंड आपको देना है, वो सेकंड यहाँ पे टाइप करें। हमने यहाँ पे ट्वेंटी सेवन फिर ब्रैकेट को क्लोज तो इसे आप टाइम के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। Ten hour ten minutes twenty seven second A M तो इस प्रकार से आप टाइम डेट मंथ और नाउ फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी फैक्टोरियल निकाल कर दिखाएँ, जैसे कि फाइव सेवन नाइन टेन अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं फैक्टोरियल कैसे निकालते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं नंबरों का फैक्टोरियल कैसे निकालते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आपको वहाँ पे पहले कुछ नंबर्स दिए होंगे, उनका हमें फैक्टोरियल निकालना है। तो हम पहले उन नंबर को टाइप कर लेंगे जिसका हमें फैक्टोरियल निकालना है। हमने एक सेल में नंबर टाइप किया और दूसरे वाले सेल में हमने फैक्टोरियल लिखा। जिस जिस नंबर का हमें फैक्टोरियल निकालना है, हम उस नंबर को टाइप करेंगे। हमें फाइव के निकालना है, हमने फाइव टाइप किया, फिर सेवन टाइप किया, फिर नाइन, फिर टेन। हमें इन चारों नंबरों का फैक्टोरियल निकालना है। फैक्टोरियल से क्या आता है, जो नंबर है इससे पीछे, जैसे कि फाइव है, इसके पीछे जितने भी नंबर हैं, जैसे कि फोर थ्री टू वन, इन सभी को मल्टीप्लाई करके जो टोटल वैल्यू आएगा वो आ जाएगा। हमने equal to F A C T fact type किया, ब्रैकेट स्टार्ट, जिस नंबर का निकालना है उस नंबर को हमने सेलेक्ट कर लिया, फिर ब्रैकेट क्लोज और फिर एंटर बटन हिट किया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 120 आ गया, तो 5 का फैक्टोरियल 120 आ गया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जाए। जब आप 5 into four into three into two into one करेंगे तो टोटल वैल्यू इतने ही आएगा 120। इसी प्रकार से आप 7 का निकालेंगे, जब आप 7 का फैक्टोरियल निकालेंगे तो 7 जो मल्टीप्लाई होगा, 7 multi multiply by six, five four three two one, इन सबको मल्टीप्लाई करने पे जितना आंसर आएगा वो इसका फैक्टोरियल आ जाएगा। इसके लिए आपको equal to F A C T fact type करना है, ब्रैकेट को स्टार्ट करना है, फिर नंबर को सिलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज और एंटर।
इसी प्रकार से हम नाइन के निकालेंगे। इक्वल टू हमने फैक्ट टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट, नाइन को टाइप किया, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो नाइन से लेके वन तक जितने भी नंबर्स आते हैं उनको मल्टीप्लाई करने पे ये आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार से टेन का फैक्टोरियल निकालेंगे, इक्वल टू टेन, फिर टेन को हम सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी नंबर आया है ये इसका फैक्टोरियल आ गया है। टेन का फैक्टोरियल हो जाएगा यहाँ पे ten into nine into eight into seven into six into five into में four into three into two into one. जब इन सबको टोट मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास three six two double eight double zero ये वैल्यू आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप फैक्टोरियल निकाल सकते हैं। अब आप सभी इसी फाइल को क्लोज करें और जिस फाइल में आपने सेव किया था उस पर आ जाएं। क्या आप जानते हैं कि LCM फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? LCM फॉर्मूला की मदद से नंबरों में से लीस्ट काउंट वैल्यू को निकाल सकते हैं, जैसे कि आपने मैथ में पढ़े होंगे। आइए अब LCM फॉर्मूला का उपयोग वीडियो की मदद से सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से LCM फॉर्मूला के बारे में जानते हैं कि इसका उपयोग किस लिए करते हैं। यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है, सबसे पहले हम आपके समझाने के लिए यहाँ पे हम कुछ नंबर्स को टाइप करेंगे। यहाँ पे आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने तीन नंबर्स को टाइप किया, सिक्स एट ट्वेल्व। जैसे आप लोगों ने मैथ की क्लास में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि LCM हम कैसे निकालते हैं। अगर आप जो ये सिक्स है इसको आप अगर जो इसके टुकड़े करेंगे, गुणनखंड बनाएंगे तो आपको कुछ इस तरीके से बनाएंगे, टू इंटू थ्री, एट को अगर गुणनखंड बनाएंगे two into two into two, इस तरीके से इसका ये, ये पार्ट में डिवाइड होगा। इसी प्रकार से अगर आप ट्वेल्व को इसके अगर टुकड़े बनाएंगे, गुणनखंड बनाएंगे इसके, तो ये कुछ इस तरीके से होगा, two into two into three. जैसे आप लोगों ने मैथ्स की क्लास में पढ़ा होगा, LCM हम कैसे निकालते हैं, जो इनमें से कॉमन वैल्यू होता है तीनों में से हम उनको निकालते हैं। अभी हम सम, आप लोगों को समझाने के लिए यहाँ पे भी LCM का फॉर्मूला हम यूज करेंगे। इक्वल टू हमने लगाया, LCM लिखा, यहाँ पर आप देखते हैं integer one, integer two, integer, integer three, जितने नंबरों का भी आपको LCM निकालना है उन नंबर को हम सेलेक्ट कर लेंगे। पहले हमें ब्रैकेट को स्टार्ट किया, फिर हमने इन तीनों नंबरों को सेलेक्ट कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
हमने इन तीनों नंबर को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज किया। क्लोज करने के बाद एंटर बटन को एक बार प्रेस किया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आंसर आया वो 24 आया। अभी हम चेक करने के लिए कि LCM इसका 24 आएगा तो इसके लिए हमने पहले से ही गुणनखंड बनाया हुआ है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं। जब हम इनमें से जो भी नंबर कॉमन आएगा और बाकी के जो नंबर रह जाएगा, जब हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे तो तब देखेंगे इसका आंसर कितना आता है, कि चौबीस इसका आंसर आता है या नहीं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम इसे चेक करने के लिए जो इनमें से कॉमन आया, पहले दो बार यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन, थ्री टाइम्स टू है तो ये पहले यहाँ पे थ्री टाइम्स टू आ गया, फिर दोनों में तीन है तो हमने यहाँ पे थ्री को भी दोबारा एक बार लिया। जब हम को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री टाइम्स टू इंटू में थ्री, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो वैल्यू आएगा वो ट्वेंटी फोर आएगा। आप लोग LCM भी इसी प्रकार से निकालते होंगे, तो आप देख सकते हैं LCM से दोनों की वैल्यू सेम आ गया। तो इस प्रकार से आप LCM फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब GCD फॉर्मूला के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं GCD का उपयोग क्यों करते हैं? GCD फॉर्मूला की मदद से आप ग्रेटेस्ट कॉमन वैल्यू को निकाल सकते हैं। अगर आपके पास कुछ नंबर दिए गए हैं, इनमें से सबसे कॉमन नंबर कौन से हैं, जैसे जिसे सभी को डिवाइड कर सके, तो इसके लिए GCD फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। आइए अब GCD फॉर्मूला के बारे में वीडियो की मदद से सीखते हैं। आइए वीडियो को देख के GCD के बारे में समझते हैं कि इसको कैसे निकालते हैं। यहाँ पर आप देखते हैं हमने पहले ही इसका LCM निकाला था, सिक्स एट ट्वेल्व जो ये नंबर थे इनका हमने LCM निकाला था और इसके हमने गुणनखंड भी किए थे। तो आप देख सकते हैं सिक्स का टू इंटू में थ्री, एट का two into two into two और ट्वेल्व का two into two into three. तो ये इनका गुणनखंड है। GCD में क्या होता है, जो सबसे इनमें जो सबसे कॉमन वैल्यू आता है वो इसका आंसर आ जाता है। जब आप इनका कॉमन वैल्यू निकालेंगे, सिक्स के अंदर टू कॉमन है, एट में थ्री टाइम्स टू है, तो मतलब यहाँ से एक आ जाएगा टू और इसमें भी एक। जब इसका कॉमन वैल्यू निकालेंगे तो इसका आंसर टू होगा। आप लोग GCD मैथ्स में पढ़ते होंगे, इसी तरीके से कॉमन निकालते हैं। जब हम इसको फॉर्मूला में यूज करेंगे, यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं हमने इक्वल टू टाइप किया, फिर हमने GCD लिखा, फिर हम तीनों नंबरों को सिलेक्ट किया। जब हम तीनों नंबरों को सिलेक्ट किया था, आप, आप देख सकते हैं जो आंसर आया वो टू आया। तो इस प्रकार जो इनमें से, से जो सबसे कॉमन वैल्यू है जो सबको डिवाइड कर सके, तो वो आंसर है टू। ये टू इन तीनों नंबरों को डिवाइड कर देगा। तो इस प्रकार से आप GCD फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप अपने सीट पर सभी की मैक्सिमम नंबर को निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं मैक्सिमम फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। मैक्सिमम फॉर्मूला की मदद से जो भी आपका डेटा है उसके अंदर आप मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम नंबर को निकाल सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे एक कॉलम में मैक्सिमम सैलरी पेड यहाँ पे टाइप किया हुआ है एक कॉलम। तो हम जो सैलरी वाला कॉलम है उसमें से जो मैक्सिमम नंबर है उसको हमें यहाँ से निकालना है। तो इसके लिए हमने मैक्सिमम फॉर्मूला का यूज करेंगे। हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद आपको इक्वल टू को टाइप करना है। इक्वल टू टाइप करने के बाद आपको M A X max max type करेंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट। जिस कॉलम में, जिस रो में से भी आपको मैक्सिमम नंबर निकालना है, हमें सैलरी में से निकालना है। आप देख सकते हो जो टोटल सैलरी है उनमें से हमें मैक्सिमम सैलरी को निकालना है। तो हमने इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को हम क्लोज करेंगे और एक बार एंटर बटन को प्रेस करेंगे। जब आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे, जो इनमें से मैक्सिमम नंबर है, जो हाईएस्ट वैल्यू है, वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इनमें से 35 हाईएस्ट वैल्यू है। हमने इसको सेलेक्ट किया तो वो यहाँ पे आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप मैक्सिमम वैल्यू का उपयोग कर सकते हैं। अब आपके पास डेटा है, उसे आप असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर अपने डेटा को असेंडिंग ऑर्डर में करना सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, असेंडिंग ऑर्डर की मदद से जो भी आपका डेटा है वो बढ़ते हुए क्रम में आ जाएगा। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पर हमने कुछ डेटा को टाइप किया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ जो टोटल सैलरी वाला ऑप्शन है, जो कॉलम है, वहाँ पे कुछ नंबर हैं। हमने उनको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के स्टैंडर्ड ऑप्शन, असेंडिंग ऑप्शन पे लेके गए, वहाँ पे हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद एक बॉक्स आ जाएगा जहाँ पे एक्सटेंड सिलेक्शन, करंट सिलेक्शन और कैंसिल का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप सिलेक्शन को बढ़ाना चाहते हैं, पूरे को सिलेक्ट करना चाहते हैं, तो एक्सटेंड सिलेक्शन पे क्लिक करेंगे। ये जो आपने सेलेक्ट किया उतना ही रहना चाहते हैं तो करंट सिलेक्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे करंट सिलेक्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो आपका डेटा है वो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज हो जाएगा। आप देखते हैं ये अभी बढ़ते हुए क्रम में है। आप इन नंबरों को देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप असेंडिंग ऑर्डर का उपयोग कर सकते हैं। अब सभी PDF बनाकर दिखाएं और उसमें पासवर्ड भी लगाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं PDF की फ़ाइल को कैसे बनाते हैं और उसके अंदर पासवर्ड को कैसे सेट करते हैं। PDF की फ़ाइल को बनाने के लिए आप सभी को सबसे पहले फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक्सपोर्ट और एक्सपोर्ट एज PDF. आप दोनों में से किसी भी ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। हमने एक्सपोर्ट एज PDF ऑप्शन को सिलेक्ट किया, हमने सिक्योरिटी ऑप्शन को सिलेक्ट किया। हमें यहाँ पे पासवर्ड लगाना है, तो यहाँ पे आप कोई भी पासवर्ड लगा सकते हैं। पासवर्ड के अंदर सेम नंबर टाइप करेंगे, कंफर्म के अंदर भी सेम नंबर टाइप करेंगे, पासवर्ड दोनों में हमने यहाँ पे सेम नंबर को टाइप किया। यहाँ पे कुछ मिस्टेक था, हमने नंबर को एक जैसे टाइप नहीं किया, इसीलिए यहाँ पे एरर शो किया। आपको ध्यान रखना है यहाँ पे दोनों दोनों के अंदर एक जैसे नंबर होना चाहिए। हमने यहाँ पे टाइप किया, इस बार हमने सेम नंबर यहाँ पे टाइप किया। आप चाहें इसमें कोई सा भी नंबर, जो भी पासवर्ड देना चाहते हैं वो आप पासवर्ड आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। फिर ओके पे क्लिक कर दें। उसके बाद एक्सपोर्ट ऑप्शन पे क्लिक करें तो यहाँ पे सेव करने का ऑप्शन आएगा कि आपको अपनी जो PDF की फाइल है कहाँ पे सेव करना है। जिस लोकेशन पे भी सेव करना है उस लोकेशन को सिलेक्ट कर लें, जो भी नाम चाहिए नाम टाइप करें। तो हमने डेस्कटॉप को सिलेक्ट किया, क्लास टू के नाम से डेस्कटॉप पर हमने सेव कर दिया। अब चेक करने के लिए कि हमारी PDF की फाइल बनी है नहीं, इसको पहले जो भी फाइल आपको उसे मिनिमाइज करें, डेस्कटॉप पे ढूंढें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लास टू के नाम से एक PDF की फाइल है। इसको ओपन करें। इसको जैसे ही ओपन करेंगे तो आप देखेंगे इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे पासवर्ड पूछ रहा है। जब तक आप इसके अंदर पासवर्ड को एंटर नहीं करेंगे जो वहाँ पे हमने लगाया था, तब तक ये फाइल ओपन नहीं होगी। हमने यहाँ पे पासवर्ड टाइप किया, फिर ओके पे क्लिक किया, तो अभी आप देख सकते हैं यह फाइल ओपन हो गई। यहाँ पे इसको यहाँ से क्लोज कर दें। टास्क बार में से अपनी फाइल को सिलेक्ट करें, अपनी फाइल पे आ जाएं। तो इस प्रकार से आप PDF का उपयोग कर सकते हैं। अब आप किसी कॉलम में पूरे सीट में से मिनिमम को निकाल कर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं मिनिमम फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। मिनिमम फॉर्मूला की मदद से जिस रो या जिस कॉलम के अंदर भी सबसे मिनिमम नंबर है उस मिनिमम नंबर को यहाँ पे शो करेगा। इसके लिए इक्वल टू यहाँ पर आप देखते हैं हमने मिनिमम सैलरी पेड एक पहले से कॉलम बनाया हुआ है, तो उसके अंदर हमें मिनिमम सैलरी निकालनी है। हमने यहाँ पे equal to M I N minimum type किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, सैलरी वाले कॉलम को हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। अब इसके अंदर जो सबसे कम सैलरी है, जो सबसे कम वैल्यू है, हमें उसे निकालना है। इसको हमने सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, जैसा वीडियो में देख सकते हैं हमने ब्रैकेट को यहाँ पे क्लोज किया। फिर एक बार एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं इसके अंदर जो मिनिमम वैल्यू है, जो मिनिमम वैल्यू यहाँ पे है नंबर वो यहाँ पे शो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड तो ये मिनिमम सैलरी है। तो इस प्रकार से आप मिनिमम फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आपके पास जो डेटा है उसमें किसी एक कॉलम को डिसेंडिंग ऑर्डर में करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर से क्या होता है। जैसे कि आप जानते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर की मदद से जो भी आपका डेटा है, आप उसको घटते हुए क्रम में उसे अरेंज कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पर हमने सी कॉलम को सेलेक्ट किया, जो टोटल वर्किंग डे है उसको हमने सेलेक्ट किया। फिर स्टैंडर्ड टूल बार के डिसेंडिंग ऑर्डर, जो सॉर्ट डिसेंडिंग ऑर्डर ऑप्शन है उस पर हमने क्लिक किया। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शॉर्ट रेंज आ जाएगा कि जो आपकी सिलेक्शन है उसे आप एक्सटेंड करना चाहते हैं या जितना आपने सेलेक्ट किया है उतना ही रहना चाहते हैं। हमें जो हमने सेलेक्ट किया सिर्फ़ उसी के अंदर हमें चेंजेस करना है, तो हमने करंट सिलेक्शन पे क्लिक किया और ओके पे क्लिक कर दिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी हमारा डेटा है वो घटते हुए क्रम में आ जाएगा। पहले इसमें सबसे बड़ी संख्या, फिर से छोटी संख्या, फिर से छोटी, तो इस क्रम में ये आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप असेंडिंग ऑर्डर का उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी अपने स्प्रेडशीट की फ़ाइल को क्लोज करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज आपने पिछले क्लास के ऑप्शंस का रिवीजन किया, उसके साथ में कुछ विकल्प का अभ्यास किया और नए फॉर्मूले के बारे में भी सीखा।